हलो प्रंट्स, आजम बनाने जा रहे हैं न्यूडी याइन का मेरर इसे बनाने के लिए धागा, रिंग, मोती, लटकन, लाइटर, इंची टेप, सीजर दस इंच की दो रिंग, चार इंच की चोको रिंग, तीन इंच की राउंड रिंग धागा, तीन लच्छी नीला, दो लच्छी औरेंज, और काच चाहिए, काटा बीट भी हमने दो कलर में लिए यह देखे फ्रंट, हमने धागे काट लिए हैं, यह हमारा पांच म्यूटर का एक धागा है इस कलर में हमने आठ धागे काटे, इसको ऐसे डाल देएंगे, ठेक, यह हम सभी धागे फसा लेंगे ठेक, अब देखे, एधाली हमने आ रही वाले चार काटे हैं, दोनों साड़ दो दो फसा देंगे ए भी हमारा पांच म्यूटर काई है, ठेक, ए बीच के देखे, इनमें एक मोती डालेंगे ठेक, यह दो धागों, इनको लेके ए ऐसे, यह वाला यहां से जाएगा ठेक, से इधार यह हमारी स्कॉर नाट हो गई ठीक, अब फिर से बीच के दागा लेंगे, फिर बनाएंगे, पहले मोती फिर गाट, इसी तरह में यहां तक बना लेते हैं इस देखे जाएचे फासग ऐसा भी में ठेक, अब इनमें नहीं करना, इसके दो धागे छोण के, इसके और इसके दो दो लेके, इसमें स्कॉर नाट, इस बार हमें मोती नहीं लगाना ठेक, यह अच्छे, यह अच्छे, फिर तीन हमारी गाटी आएँ ठेक, दो इधर इध इस बार दो और छोण के, इस बार दो आएंगे, ठीक, फिर इसके बाद एक आएगे, एक तक हम सेम बना लेते, अब इसको दागा लेंगे, इन से पाइपिंग करेंगे, इसके लिए यहां से थे, एक राउंड हो गए, फिर इसी से एक बार आवर, फिर इसे छोण के, फिर आगला लेंगे, फिर करेंगे, इसी तरह यहां तक कर लेते, इसे नहीं करेंगे, जो हम पाइपिंग करके ला रहे हैं, उन धागों से हमें नहीं करना, जैसे इधर से कर लेंगे, से हम इधर से भी चारो धागी में, यह देखिए अब बीच के चार धागे लेंगे इसमें इसको अनाठे वाले इसमें हम चार लगाएंगे देखो गई तीन और लगा देखिए बीच वाले धागे लेंगे इनको हम यहां से डालेंगे यहां से नीचे से खीच लिए अब इसमें इधर से फिर इसको अनाठ लगाएंगे अब इसी के दो दो इधर से अब फिर से इसमें इसको अनाठ लगाएंगे इसमें भी हम चार ही लगाएंगे अब फिर से इसको इसके अंदर डालेंगे अब से यहां बना लेतें फिर इसके बाद बीच में इसको अनाठ लेंगे अब एवाला धागा लेंगे दो धागाँशे ज़िए ज़िए अब इसको देखे ये दो धागे लिए इसको ऐसे ठीक फिर इसे को यहां से फिर इसको यह ऐसे यह हमारी दू हो गई हमें तीन इस तरह की डियान बनानी थे यह देखे अब इसमें यह दोनों धागों से फिर पाइपिंग कर देंगे ठीक अब इन दोनों में भी पहले बना लेते हैं इसमें पांच बनाएंगे इसमें साथ अबस्बस्टराओ्ट्टी हो कि अबस्टराओता अबस्टराओ नगे इसमें अबस्टराओता बनाएंगे इस तरह हम चार धागे से कर लेंगे ठीड फिर सेम इधर बनाके इसी तरह डियांड कम्प्लीट कर लेते हुआ पहले यह देखे जैसे हो गाए ठीड अब हम बीज की चार धागे लेंगे इसमें स्कुएर नाट लगाएंगे वाई यह ऐसी गाट के दो दो इधर से लेगे इसमें लगाएंगे इसे छोड़ दिए फिर इसके दो और इधर से दो इसे के दो दो इधर से कि यह बीच में एक आएगी कि एधर ले लेंगे कि अब फिर दो इधर एक राओं यहां तक बना लेते हैं इस बार हमारी चार हो जाएंगे कि आए यह रींग लेंगे इसमें इधा अगे फासाएंगे इसके लिए आएज छेंदफिन फिर एक बार आप अ कि इसी तरह हम शिरप अचारब्ले नीले अधर नागे इसमें फासा देंगे अच्याजिवल्या अब इसको ऐसे करके दूसरी डिंग भी फसाना है तो हमने यहां धागे फसा लिए दो रखें इसको यह देखिए इसको इतना गईप रखेंगे इतना यह ऐसे करके फसाएंगे अब इसको फिर से सीधा कर लेंगे अब इस अभी धागी हम इसमें फसा लेंगे उपर वाले नहीं अभी नीची की ही है यह अची है यह देखिए पर इसको हम इसे ऐसे डाल देंगे ठीक इसको थोड़ा सा ऐसे डाल देंगे अब यह जो दहागी है इनको भी से फसा देंगे कर दो देंगे यह देखिए एक धागा लेंगे यह हमारा एक मेटर कर दो मेटर कर इसको ऐसे किये यहां यह हमारा इंटार आधा इसको यह यहां से ठीक फिर से इधर ची यह हमारी इसको एंटार इसको हम ऐसी बनाएंगे यह देखिए इसको यहां कर देंगे यहां से यहां तक कर लेंगे से इधर भी बना लेते हैं यह देखिए फ्रण जैसे यहां तक बनाएंगे पूरा कर लेंगे हां तक ठे अब इधर बनाएंगे पाई लेते एक धागा लेंगे वाला इंसे आमें पाइपिंग करना है अब एक धागा लेंगे इससे अभी हमने दो मेटर का काटा इसमें ऐसे यह ऐसे इसके एक राउंड ऐसे घुमा दिये इसे में एक राउंड अबर कर दियेंगे एह हमारी एक पाईपिंग हो गया अब इसकुए सांत में आह है दो बार हो गई फिर इधर्ट चेंथ फिर इधर्ट चेंथ इधर्चें लिएधर्ट इधर्चेंथ इस दागे में हम एक मोती डालेंगे इसको ऐसे करके पाइपिंग करेंगे करेंगे कि तुग अब इसी को वापस इधाल ले आएंगे अभी यह हो गई फिर यह साथ में लेद यह बाहर साइड निकालेंगे फिर यह साथ में लेद अंदर साइड निकालेंगे फिर बाहर साइड फिर अंदर साइड फिर बाहर अब इसमें फिर्शे मोंती इसको फिर्शे पाइपिं करेंगे इसको हम इससे निकालेंगे इसको ऐसे रखें यह देख लेंगे हमारा जहां पर आ रहा है इससे इससे ऐसे फिर इसको ऐसे बना लेंगे यहां पर हमारा आता जाए वहां फसाते जाएंगे जैसे हमने दो बनाई इसको यहां तक बनाएंगे ठेक से मिधर भी बना लेते पहले फिर आए है आए यह थे है अब इधार के पहले इसके लाए? छोड़के दो धागों में हम मोती डालेंगे इसमें हम रड़ डाल देते हैं कि फिर इसको अनाश लगा देंगे जैसे एक लगाए इसी तरह हम इधर तक लगा लेते हैं कि यह देखे ठीक अब दो इधर छोड़के फिर लगाएंगे अब हम इसमें मोती नहीं डालेंगे बस चिर्फ गाठ लगा लेंगे कि फिर दोनों साइड हमें छोड़ते हुए दो दो धागे फिर बीच में हमारी एक आएगी तब तक लगा लेते हैं यह देखे फ्रण इधर और इधर ठीक यह वाले धागे हम इधर से निकाल लेंगे नीचे साइड इसे भी डाल दिये नीचे इधर देखे इसको यहीं कट करेंगे ऐसे इसको यह ऐसे जो हम यहां जॉइंट किये थे धागे इनको भी ऐसे चुका देंगे यह देखे अब यह थागा लेंगे यही वाले अब इनसे हम सभी से पाइपिंग करेंगे इस देखे एक राउंड कर लिए इसी तरह हम इस तीन धागी और कर लेंगे इससे नहीं करना ठीक यह वाले से इसी तरह पूरा कर लेते हैं यह देखे फ्रण अब हम बीच के चार धागे लेंगे इसमें स्क्वेर नाट इसमें हम चार स्क्वेर नाट लगाएं यह डिजाइन हम ऊपर बना चुके वही वाली हमें कंप्लेट करना ठीक जैसे धागे हमने पांच मिटर लिये थे हमारे थोड़े छोटे हो गए हैं तो इनको हम ऊपर से ही छाए मिटर ले सकते हैं ठीक कि इसको यहां डाल देंगे दो धागे बीच के अब फिर इस करना ठीक लगा देंगे अब इधार एक लगा लें एक इधार फिर बीच में आएगी ठीक तीनों हम लगा लेते हैं पहले यह देखे प्रण जैसे ही हो गया इसको यह लेकर यह से हमने ऊपर ही डियाइन बनाई है हमें उसी तरह बनाना ठीक यह एचे इधार हम कर लेंगे चार राउंड चार राउंड इधार यह हमें पूरा कंप्लेट करके दिखाते हैं यह देखे अब बीच के चार धागे लेंगे इनमें इसको यह नाठ लगाएंगे ए ऐसे ठीक अब इसी के दो दो इधार से लेके फिर लगाएंगे इसी तरह हम पूरे धागे लेके नीले धागे में ही बनाना है तो हमारी चार गांठे आएंगे बना लेते हैं फिर यह देशेएंगे पूरे दागे लेके नीले धागे में यह देखे इन में भी हम एक आठ लगाएंगे यह ठीक से में धर भी लगा देते हैं आप हम रिंग लेंगे चोकोर वाले इसको आएचे ठीक फिर एक राउं आवर एक धागे से दो वार इसी तरह इस रिंग में हम इवारे धागे पूरे पहले फसा लेते यह देखे फण जैसे हमारी रिंग फसने के बाद इसमें धागे फसा आना है इसमें हमने नीले कलर के दस धागे फसाए और और अरज हमने आठ फसाए एचे पसा देंगे देखे एचे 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 ठेख फिर इसको एक बार और एचे लप्यट देंगे एच जैसे दो धागे फसाए फिर हम और एच फसाएंगे हम इसी तरह पूरी रिंग कवर कर देते हैं इस देखे सभी धागे फस गए अब यह जैसे चार धागे लेंगे तो बीच वाले में हम पहले मोती डालेंगे ठीक फिर आब हम इसको एक नाट लगाएंगे यह ऐसे हैं इसी तरह हम एक राउंड कम्प्लेट करेंगे मोती डालते हुए अब दूसरे राउंड में फिर मोती नहीं डालेंगे फिर ऐसे गांट लगाएंगे यह कि बनाएंगे दो दोनों के दो धागे लेके हम हम दो स्कुर्ड नाट लगाएंगे में ऐस जैसे दो हो गए फिर शोन के फिर अंगला दाखा लेंगे फिर करेंगे इसी तरह राउंड कर देंगे फिर सब्सकुलाहेंगे तक बना लेटे हुए कि यह देखे हैं बारी हमने दो धागे निले दो संत्रा लगाए था फिर अच्छा नहीं लगा था था हम इसे कर दे हैं इहां संत्रे लगा दिए दोनों साइड इधार हमारा नीला था हम नहीं यहां कर दिया ठीक और यहां धागई यह साथ में लेंगे यह ऐसी एक धागई हमारा देड़ मीटर का ऐसे किए इसको यहीं से मोल लिए यह से ऐसे अब राइब करेंगे ठीक टाइट सा करेंगे यह देखें इसको इसमें डाल दिया ऐसे यह वाला खींच लिए ठीक अब यह हमें सभी धागे जो हैं इनको ऐसे ऐसे खींच लिएंगे यह देखें फर जैसे हो गया यह द्हाग यहीं चिपका दिये दोनों को ठीक अब यह वाले धाग लेके इनको हम आठ इंच में कट करेंगे दो धागे लिए एक मोती डाल दिये ठीक एक लटका निसको आचे एसे एसे इसी तरह हम सभी में डाल लेते पहले यह जैसे हाँ है यह हमने अभी नहीं कुछ किया था इनको भी कट करके हैं चिपका देंगे ठीक ए ऐसे यह देखे फ्रंट्स हमारा मेरा कंप्लेट है फर्टvanे यह जीक देखे यह जाए क्याओ प्रोड़ दो खक्मार्व